बहुत लंबा इंतज़ार करने के बाद आज इंतज़ार ख़त्म हो चुका है। हाई कोर्ट ने पंचायत चुनाव की अनुमति दे दी है। हाई कोर्ट ने कहा है कि आप अपने नए कानून से पंचायत चुनाव कराएं। जो 50% महिला आरक्षण था उसके हिसाब से अब चुनाव होंगे। तो अब इसलिए आप जितने भी पंचायत उम्मीदवार हैं, चाहे सरपंच हैं, चाहे ब्लॉक सम्मति हैं, चाहे जिला पार्षद हैं, तो अपनी कमर कस लें। और सूत्रों के मुताबिक पता चला है कि जून में ही चुनाव होने हैं, जल्द ही चुनाव होंगे और आज से ही आप अपनी तैयारी शुरू कर दें। वहीं रोहतक में एक सभा में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा है कि जून में हम चुनाव जल्द से जल्द करा देंगे। और तो इससे साबित होता है कि अब चुनाव की तारीख इस हफ्ते आ जाएगी। आज थर्सडे है, कल फ्राइडे है और अगले हफ्ते में चुनाव की तारीख आ जाएगी। तो बहुत लंबा इंतज़ार था, हर किसी को इंतज़ार था कि बेसब्री से इंतज़ार था कि पंचायत चुनाव की तारीख कब आएगी, कब आएगी, कब आएगी। सरपंचों का खर्चा बहुत हो चुका था और अब ज़्यादा होने वाला है। आज से ही आप खर्चा चालू कर दें, आज से ही आप मेहनत चालू कर दें, आज से ही आप अपने वोटरों को लुभाना चालू कर दें और वहाँ उनके पास जाना चालू कर दें, उनसे बातचीत करना चालू कर दें और भाई मुझे वोट देनी है, मुझे जिताना है, मुझे कामयाब करना है। और <clears throat> बहुत सारी चीज़ें हैं। हम तो सिर्फ इसलिए ये वीडियो बना रहे हैं आप तक पहुंचाने के लिए, ताकि आपको पता लग जाए। और इंतज़ार ऐसा था कि जैसे ईद का चांद का होता है ना कि भाई आज उनतीस और तीस में जब ईद होती है कि भाई छतों के ऊपर देखते हैं, उनतीसवें चांद को भी देखते हैं और तीस के चांद को भी देखते हैं। तो इसी तरह पंचायत चुनाव की तारीख का इंतज़ार था। तो अब हाई कोर्ट ने आदेश दे दिए हैं कि भाई सरकार को आप जल्द से जल्द चुनाव कराएं और नए कानून से चुनाव कराएं। आप देखते हैं कि किस किस गांव में महिला आरक्षित सीट आती है और कौन कौन गांव से में जेंट्स सीट आती है। वो तो ऑड इन और इवन का जो फॉर्मूला है उसी के हिसाब से चलेगा। और <clears throat> इस पंचायत चुनाव के बारे में आपकी क्या ख्याल है? क्या सरकार ने लेट से ज़्यादा लेट नहीं किए हैं या फिर और लेट होना था, या फिर इनको और जल्दी चुनाव कराना था, या फिर सरकार ने इसलिए चुनाव नहीं कराए कि भाई इनको प्रॉफिट था, या फिर हाई कोर्ट में जो केस चल रहा है इसकी वजह से नहीं कराए? आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारा सिर्फ यही आपसे कहना है, अनुरोध है कि आप अपना वोट सिर्फ एक वोट होता है अपना, और ये वोट बहुत अमूल्य होता है, इसकी आप कीमत ना लें। आप इसको इस तरह वोट को दें कि भाई ये बंदा मेरा विकास करा सकता है, ये बंदा मेरा दुख में काम आ सकता है। वोटों पर आप पैसे ना लें, रुपए ना लें, और आप अपना वोट उसी को दें जो वोट के लायक है, ना कि अपना वोट ये सोच के दे कि ये मेरा परिवार का है और ये ऐसा है, विकास नहीं कराएगा, ये करप्ट है। ऐसे करप्ट वालों को तो बिल्कुल ही वोट नहीं देना है। हाँ, अगर आप बुराई नहीं लेना चाहते तो सबसे हाँ हाँ बोलनी है और वोट उसको ही देना है जो वोट के लायक है, जो वोट की कीमत को समझता है, जो मोल वोट नहीं लेता है, बस इसके ऊपर लेता है कि मैं आपका हर दुख सुख में काम रहूँ आऊँगा और आपका पंचायत का विकास कराऊँगा और आपके साथ खड़ा रहूँगा। आप चाहे मुझे बारह बजे मेरी फ़ोन की घंटी क्यों ना बजाएं। ऐसे को नहीं देना है जो आपको वोट के बदले पैसे दे। ऐसे आदमी को तो बिल्कुल भी वोट नहीं देना है जो आपके वोट पैसों से लेगा, आपका क्या विकास कराएगा। और ना ही आप अधिकार है आपको कि उससे विकास की आप कह सकते हो। आप तो ये कहोगे मैंने इससे पैसे लिए थे वोट के, तो इसलिए आप उसी को वोट दें जो वोट के लायक है। और अब पंचायत चुनाव जल्दी होंगे, जून में ही हो जाएंगे। अब मई चल रहा है, मई में तारीख आ जाएगी, इस हफ्ते तारीख आ जाएगी। इस तारीख के हफ्ते आने के बाद में फिर अपना सपोर्ट चालू हो जाएंगे, क्योंकि उम्मीदवारों को टाइम भी होता है कि भाई उनका फार्म भी भरना है, उनका नॉमिनेशन भी चेक होना है, उनके नॉमिनेशन वापसी भी होने हैं, बहुत सारा काम है। और पंचायत विभाग को मशीन भी सेट करनी है, अभी ड्रा भी खुलने हैं, तो बहुत सारा काम है। तो इस हफ्ते पंचायत चुनाव की तारीख तय हो जाएगी। और हाई कोर्ट, हरियाणा हाईकोर्ट ने सरकार को आदेश दे दिए हैं कि भाई आप चुनाव करा सकते हैं। अब कोई हाई कोर्ट का कोई मसला नहीं है, अब सिर्फ और सिर्फ सरकार का मसला है। सरकार ने भी कह दिया है, कल मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने रोहतक में कहा था कि भाई हम जल्द ही चुनाव कराएंगे। तो इससे साबित होता है कि आप जितने भी उम्मीदवार हैं तो अपनी सपोर्ट चालू कर दें, आप लोगों के पास जाएं और वोट मांगें, और वोट भी इस तरह मांगें कि भाई मैं आपके पंचायत में विकास कराऊंगा, आपके वार्ड में विकास कराऊंगा। ऐसा नहीं कि भाई ले मुट्ठी बंद करनी है और वोट मुझे देना है, कि आपको पैसे दे रहा हूँ और वोट मुझे देना है। आप भी ऐसा ना करें और वोटर भी आप सुन लें कि वोटर भी पैसे, अगर वो पैसे देता है तो ले लो, उसको वोट नहीं देना है।
बिल्कुल ही अगर वो पैसे दे रहा है, पहले आप मना करो, अगर वो नहीं मानता है तो आप पैसे ले लो और उसको बिल्कुल भी वोट नहीं देना है। वोट देना है जो शिक्षित है, जो कार्य करेगा, जो विकास कराएगा। बहुत सारी बातें हैं, वीडियो लंबा हो जाएगा, तो इसलिए जो इन्फॉर्मेशन थी हमने वो शॉर्ट में आपको दे दी है। और इस पंचायत चुनाव के बारे में आपके क्या ख्याल है? और अगर ज़्यादा पैसा वाला है और ये सोचता है कि भाई मैं पैसा वाला हूँ, मैं पैसे से ही वोट खरीद लूँगा, मैं पैसे से जीत जाऊँगा, तो आप लोगों के पीछे है, आप उसका बल निकाल दीजिए, उसको भी थोड़ा याद आ जाए कि भाई पैसा ही सब कुछ नहीं होता है, इज्जत भी बहुत कुछ होती है और लोगों के बीच में भी बहुत कुछ होता है, बीचों में बीच में भी जाना है। और आप उसी को वोट दें जो आपसे ताल्लुकात रखता है, जो आपकी बात को सुनता है, जो आपकी बात को मानता है, जो आपसे बोलता है, चालता है। ऐसे को वोट ना दें जो आपसे बोले ना, ना चाले, और ना आप उससे बोल सकते हैं, ना आप उसके कोई समस्या को कह सकते हैं। ऐसे को वोट बिल्कुल भी ना दें। वोट उसको दो जो वोट के लायक है। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। खुदा हाफिज़।